Hello everyone, welcome to Library Academy. इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं KVS librarian के एग्जाम डेट के बारे में। जैसे कि हम लोग पहले से ही एग्जाम का जो अनुमान था मार्च फर्स्ट वीक या सेकेंड वीक के अनुमान हम लोग का था कि एग्जाम हो सकते हैं, वहीं अनुमान सही हुए हैं और KVS librarian exam declare कर दिए गए हैं डेट, और डेट जो है सिक्स मार्च को रखे गए हैं, यानी सिक्स मार्च को आपका एग्जाम है KVS librarian का। इसके साथ बहुत सारे ऐसे भी पोस्ट आए थे जो लाइब्रेरी से रिलेटेड नहीं थे, जैसे टीचर वगैरह, टीजीटी, पीजीटी, ये सब का वैकेंसी आया हुआ था केवीएस के थ्रू, तो उनका एग्जाम अलग अलग डेट में है। लेकिन केवीएस का जो एग्जाम है, KVS librarian का जो एग्जाम है वो सिक्स मार्च को है। और आपके पास जो छः दिन बचेंगे मार्च के, वो तो आपके रिवीजन में ही चले जाएंगे। तो अभी से आपके पास चालीस दिन का समय है और ये चालीस दिन अगर आप अच्छे से यूटिलाइज कर लेते हैं तो मैक्सिमम चांसेस है कि आपका सिलेक्शन हो जाए। क्योंकि देखिए, जो लास्ट समय में जो प्रिपरेशन होता है वही काम आता है एग्जाम में। पहले से आपने थोड़ा बहुत पढ़ा ही होगा और अगर आप इसको पूरा एक आपके पास नोट्स मिल जाए, कंटेंट मिल जाए, तो आप अच्छे से प्रिपरेशन कर सकते हैं। और कम समय में ही अगर आपके पास proper topic wise topic lecture हो तो आप बहुत अच्छा से कवर कर सकते हैं चालीस दिन में। और सिक्स डे लास्ट जो समय रहेगा उसको रिवीजन के लिए आप छोड़ सकते हैं, तब भी आपके पास चालीस दिन बचते हैं आज से। और अगर आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो कोर्सेस अवेलेबल है Library Academy App पर। आपको जाना होगा, KVS librarian 2023 course ज्वाइन करना होगा। Library Academy App download कर लीजिएगा सबसे पहले, और यहाँ पे डाउनलोड करने के बाद आप KVS librarian 2023 के नाम से कोर्स है वहाँ पे क्लिक करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे आपको थ्योरेटिकल लेक्चर मिलेंगे, एमसीक्यूज और Test Series मिलेंगे। Test Series जो है इसके अंदर चार हज़ार एमसीक्यूज है और इसके अलावा भी पेपर वन और पेपर टू का भी Test Series हमारे पास है। अगर आपको ज्वाइन करना चाहते हैं तो थ्री हंड्रेड रुपी है इसका फ़ी। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि ये वाला कोर्स ज्वाइन करने के लिए फुल कोर्स जो KVS librarian का, तो जो पेपर वन और पेपर टू का जो Test Series है वन फिफ्टी में आपको हो जाएगा। ये कोर्स परचेज करने के बाद, KVS librarian 2023 course purchase करने के बाद आप हमारे नंबर पे मैसेज कर सकते हैं। मेरा नंबर है eight eight five one eight seven one two four eight. आपको ऐप के अंदर मिल जाएगा eight eight five one eight seven one two four eight. अगर आप थ्योरेटिकल पढ़ चुके हैं, आप चाहते हैं सिर्फ एमसीक्यू Discussion ही देखने के लिए, तो आप MCQs Discussion कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसका फीस बारह पाँच सौ बारह रुपया है और वन ईयर वैलिडिटी, सभी कोर्स का वन ईयर वैलिडिटी है। और KVS librarian का मैंने प्राइस थोड़ा सा डाउन किया हुआ है अभी आपके लिए, आपको चौदह सौ लगभग तीस रुपया में ये होगा और वन ईयर वैलिडिटी रहेगा। और ये कोर्स आपका ugc net के लिए भी और भी ऑन लाइब्रेरियन एग्जाम के लिए बहुत बेनिफिशियल होगा, क्योंकि देखिए मोस्टली टॉपिक वही होते हैं, तो आपका एक बार प्रिपरेशन हो गया तो सभी एग्जाम में आराम से बैठिए, कोई दिक्कत नहीं होता है।
तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। तो अब कम समय बचे हैं, आप पूरे ज़ोर से लग जाइए, ज़ोरों शोर से, और प्रिपरेशन के लिए थोड़ा सा टाइमिंग बढ़ाना होगा आपको। मिनिमम अगर आप एज अ मतलब फ्री हैं, मतलब आप सिर्फ प्रिपरेशन करते हैं तो आप सिक्स टू एट आवर अपना स्टडी एटलीस्ट रखिए, जिसमें से वन आवर डेली रिवीजन पे चले जाएगा, ठीक है। वन आवर से टू आवर भी रिवीजन के लिए रख सकते हैं अगर आपको याद जल्दी नहीं होते हैं चीज़ें तो। और फिर अगर सिक्स आवर में ना, सिक्स आवर में आप वन आवर आप इंग्लिश हिंदी को दे सकते हैं, फिफ्टी मतलब थर्टी थर्टी मिनट। हालांकि आप अगर इंग्लिश कमज़ोर है तो आप मतलब एटलीस्ट हिंदी को थर्टी मिनट और इंग्लिश को फोर्टी फाइव मिनट कर सकते हैं। और बाकी जो समय बच गया फाइव आवर, इसमें आप लाइब्रेरी साइंस ही पढ़ेंगे। और उसके बाद डेली जितना भी पढ़ेंगे, पहले वाले भी रिवीजन एक आवर ज़रूर रखिएगा और इस तरह से प्रिपरेशन कीजिएगा, नहीं तो आगे बढ़ते चले जाएंगे, पीछे छूटते चले जाएगा चीज़ें। तो ये थोड़ा सा मतलब आपके लिए एग्ज़ाम में याद नहीं आएगा, रिकॉल नहीं कर पाएंगे आप चीज़ों को, और थोड़ा सा कन्फ्यूजन में ऑप्शन में को आप छांट नहीं पाएंगे कि कौन सा सही है, दो दो तीन तीन सही दिखने लगेगा आपको। तो इस वजह से कहा जाता है कि आपको रिवीजन ज़रूर करना चाहिए। तो आप एट आवर स्टडी अगर प्लान करके चल रहे हैं तो एट आवर में आपको वन आवर देना होगा हिंदी इंग्लिश को, वन आवर देना होगा रिवीजन को। सिक्स आवर में आपको वन आवर टू आवर आप थोड़ा सा टाइमिंग का भी इसमें मतलब चेंजेज कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। मैं थोड़ा सा आइडियल समय बता रहा हूँ, लेकिन अगर मान लीजिए आपका इंग्लिश बहुत वीक है तो थोड़ा सा आपको वन आवर तो एटलीस्ट इंग्लिश को देना ही होगा, सिर्फ इंग्लिश को वन आवर देना होगा। फिर आपको हिंदी में थर्टी मिनट तो एटलीस्ट देना ही होगा। तो ये डिपेंड करता है कि आपका और पोर्शन कैसा है। और लाइब्रेरी साइंस में आपको फाइव आवर एटलीस्ट देने का कोशिश कीजिए, आपका सिलेबस बहुत टाइमली ख़त्म हो जाएगा। फिर लास्ट में सिक्स डे जो बचेंगे उसमें सिर्फ रिवीजन और अ, मतलब इम्पोर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ों को देखने का समय रखिएगा, उसमें नया चीज़ आप नहीं पढ़ सकते। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए इन्फॉर्मेशन के साथ।